studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों पिछले कुछ दिनों से आप देख ही रहे हैं Paytm काफी ज्यादा न्यूज में चल रहा है। इसका मेन कारण है क्योंकि RBI ने निर्णय लिया था कि Paytm का जो पेमेंट बैंक है उसका लाइसेंस रद्द करा जाएगा। और देखिए मैक्सिमम अब ये फिफ्टींथ मार्च तक चल सकता है। आपको पता ही होगा ट्वेंटी नाइन्थ फरवरी का जो डेडलाइन था इसको बढ़ाकर फिफ्टींथ मार्च कर दिया गया है। लेकिन अब इसको लेकर सवाल उठ, ये उठ रहा था कि क्या Paytm का जो ऐप है जो कि करोड़ों लोग इस्तेमाल करते हैं आज के डेट में भारत के अंदर, क्या ये ऐप भी पूरी तरह से कैंसिल हो जाएगा? देखो इसको लेकर RBI एक ऑल्टरनेटिव सोच रही है और वो ये है कि RBI ने NPCI को, national payment corporation of India को कहा है कि अगर आप चाहें तो Paytm को थर्ड पार्टी ऐप का जो दर्जा है वो दे सकते हैं। ये आप देख सकते हो यहां पर RBI directs NPCI to examine Paytm's request for becoming a third party app provider. Short में इसको टी पैप कहा जाता है, टी पी ए पी। तो इसके बारे में हम जानेंगे कि ये होता क्या है, देश में कितने टी पैप हैं इस समय, काफी कुछ आपको जानने को मिलेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा आप में से जो भी लोग UPSC की प्रिपरेशन कर रहे हैं, हमारा जो नया फाउंडेशन बैच है वो आज से ही स्टार्ट हो रहा है। अगर आप पूरी तैयारी करना चाहते हैं, प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू सब कुछ, तो वो सिंगल बैच आप, आप हमारा ये ले सकते हैं, जिसके अंदर आपको एक पर्सनल मेंटर भी अलॉट किया जाएगा ताकि कभी भी कोई भी डाउट हो आप अपने मेंटर से पूछ पाओगे। अवेल करने के लिए हमारे वेबसाइट ऐप पर जाइए, कमेंट सेक्शन में लिंक है और यूज करना है कोड ANKITLIVE ताकि आपको मैक्सिमम discount मिल जाए। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि एग्जैक्टली हुआ क्या है। देखिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने national payment corporation of India से यह कहा है, देखिए ये काउंसिल लिखा हुआ है, ये कॉर्पोरेशन होगा, national payment corporation of India. तो RBI ने NPCI से कहा है कि 197 कम्युनिकेशन का जो रिक्वेस्ट है, देखो 197 कम्युनिकेशन ये वही कंपनी है जो Paytm को ओन करती है, ये ध्यान रखिएगा, ओसीएल इसको कहा जाता है, ठीक है। तो यहां पर अगर आप चाहो तो ओसीएल को थर्ड पार्टी एप्लीकेशन प्रोवाइडर का दर्जा दे सकते हैं ताकि जो करोड़ों लोग Paytm का ऐप इस्तेमाल कर रहे हैं वो करते रहें। मतलब ऐसा ना हो कि Paytm का ऐप पूरी तरह से बंद हो जाए। देखो यहां पर एक चीज आपको समझना है, Paytm के द्वारा इस समय कई सारे सर्विसेज दिए जाते हैं, जैसे उनका वॉलेट वगैरह हो गया, ठीक है, तो ये सारी चीजें तो बंद हो जाएंगी। वैसे ही आपने नेशनल मोबिलिटी कार्ड के बारे में भी सुना होगा, तो उस तरह की जो सर्विसेज दी जाती हैं ये तो बंद होंगी ही होंगी, वो आपका चालू नहीं हो सकता। क्योंकि क्या होता था, ये सारे सर्विसेज Paytm का जो पेमेंट बैंक है उसके द्वारा दिया जाता था और Paytm के पेमेंट बैंक को भी यहां पर जो टी पैप का दर्जा है वो ऑलरेडी दिया गया था, इसी की वजह से यहां पर Paytm इतने सारे सर्विसेज दे पाता था। लेकिन अब क्या हो रहा है कि Paytm पेमेंट बैंक का लाइसेंस ही रद्द हो रहा है, वो तो RBI खत्म कर रहा है उसको, तो ऑब्वियस सी बात है कि यहां पर कोई भी सर्विसेज नहीं मिल पाता। इसकी वजह से अब क्या है ना कि यहां पर डिजिटल इंडिया को भी फोकस करना है। आज के डेट में आप किसी से भी पूछोगे कि भाई पैसे ट्रांसफर कर दो, तो यूजुअली लोग कहते हैं Paytm कर दो। तो इसका मतलब ये हुआ कि आज के डेट में लोग Paytm का बड़े स्तर पर इस्तेमाल कर रहे हैं। तो अगर आप एक झटके में पूरे ऐप को ही खत्म कर दोगे तो कहीं ना कहीं यहां पर काफी सारी इश्यूज आएंगे, लोगों को दूसरे डाउनलोड करने पड़ेंगे, बहुत सारी चीजें हो सकती हैं। इसके लिए RBI ने यहां पर NPCI को यह कहा कि अगर आप चाहो तो इसको टी पैप का जो लाइसेंस है, जो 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 दर्जा है वो दे सकते हैं। अब देखो ये टी पैप होता क्या है, थर्ड पार्टी एप्लीकेशन प्रोवाइडर। ये एक तरह की एंटिटी होती है, कंपनी होती है जो यूपीआई के सर्विसेज देती है। जैसे कि मान लो अगर आपको किसी को पैसे ट्रांसफर करने हैं, यूपीआई करना है, तो एक तो सबसे सरल तरीका है जो आप भीम ऐप डाउनलोड करके कर सकते हैं, राइट। तो वो तो जब आप भीम ऐप डाउनलोड करके करते हैं तब आप डायरेक्टली करते हो पेमेंट, ठीक है। लेकिन जैसे कि मान लो आज के डेट में बहुत अच्छे अच्छे एप्लीकेशंस वगैरह आ रखे हैं, लोग उसका इस्तेमाल करते हैं रादर देन यूजिंग भीम ऐप, क्योंकि यहां पर जैसे आपको फॉर एग्जांपल गूगल पे हो गया, मोबीक्विक हो गया, इस तरह की जो चीजें होती है ना, वहां पर भी आप क्या इस्तेमाल कर रहे हो, यूपीआई के थ्रू पैसे ट्रांसफर कर रहे हो। मतलब यूपीआई है तो सरकार का ही, NPCI का, जो कि मैनेज करती है उसको, लेकिन आप किसी थर्ड पार्टी का इस्तेमाल कर रहे हैं, गूगल पे, इस तरह की चीजें। तो यहां पर इन्हीं को कहा जाता है third party application provider for UPI. I hope अब आपको समझ में आ गया होगा कि इस तरह के जो ऐप्स होते हैं उनको टी पैप कहा जाता है। और ऑब्वियस सी बात है क्योंकि यूपीआई की जो जितनी चीजें हैं, जो प्लेटफॉर्म है, वो कौन मैनेज करता है, वो करता है NPCI, और इसीलिए आपको NPCI से अप्रूवल लेना पड़ता है। तो इसीलिए यहां पर RBI ने NPCI को बोला है कि अगर आप चाहें तो Paytm को टी पैप का जो दर्जा है वो दे सकते हैं। और ऐसा RBI ने क्यों कहा NPCI से? देखो यहां पर जो मैं आपको पहले भी बोल रहा था, फास्टैग हो गया, नेशनल कॉमन मोबिलिटी कार्ड हो गया, वॉलेट हो गया, ये सारी चीजें तो बंद होने जा रही हैं, ठीक है। और इसका डेडलाइन क्या है, फिफ्टींथ मार्च है, क्योंकि पंद्रह दिन का और एक्सटेंशन दिया हुआ है। तो क्या है ना, देखो आप में से बहुत से लोग Paytm का इस्तेमाल करते होंगे, आपने देखा होगा आपने एक यूपीआई उसके अंदर बनाया होगा जो कि आता है एट द रेट Paytm. जैसे कि क्या होता है, अगर आपका कोई दूसरा बैंक है, मान लो आईसीआईसीआई बैंक है, एसबीआई है, तो उसमें आपने देखा होगा आपका जो यूपीआई हैंडल होता है at the rate okay S B I, इस तरह के यूपीआई हैंडल देखने को मिलते हैं। लेकिन क्या हो रहा है, जिन भी लोगों का UPI handle at the rate Paytm था, जैसे मान लो कोई, मैं कहता हूं रोहित शर्मा, रोहित शर्मा अगर आप उनका अकाउंट Paytm पेमेंट बैंक में था और वो अपना यूपीआई हैंडल बनाते हैं Paytm में, तो वो कैसे बना सकते हैं, जैसे Rohit Sharma at the rate Paytm, ठीक है, इस तरह से कुछ होता है। एंड I am sure कि आप में से जो भी लोग यूपीआई का इस्तेमाल करते हैं आपको पता ही होगा इस तरह का कुछ ईमेल आईडी जैसा बनता है यूपीआई, यही तो है आपका यूपीआई। तो यहां पर क्या है कि जिन भी लोगों का handle at the rate Paytm करके था वो अब बंद हो जाएगा, ठीक है। लेकिन जिन भी लोगों का दूसरा वाला हैंडल था, ओके एसबीआई या फिर कोई और आईसीआईसीआई, एचडीएफसी, इस तरह का कोई अगर आपका यूपीआई हैंडल था तो वो आपका कंटिन्यू रह सकता है, उसमें आपको कुछ चेंजेस करने की जरूरत नहीं है। अब देखिए ये सारी चीजें वर्क कैसे करेंगी। देखो क्या है ना कि यहां पर अभी तक ये सारे अकाउंट किससे लिंक थे, Paytm पेमेंट बैंक से लिंक थे, लेकिन अब इसको थर्ड पार्टी का दर्जा मिल रहा है। थर्ड पार्टी में क्या होता है कि इनको, इस कंपनी को, Paytm को दूसरे बैंक के साथ पार्टनरशिप करनी पड़ेगी, क्योंकि Paytm का खुद का बैंक तो बंद हो रहा है, तो दूसरे बैंकों के साथ पार्टनरशिप करनी पड़ेगी ताकि यहां पर जो उनके कस्टमर्स थे Paytm के ऊपर वो अब दूसरे बैंक के साथ माइग्रेट करके जो अपना यूपीआई ट्रांजैक्शंस वगैरह करना है वो कर सकें। और क्या होता है ना, यहां पर NPCI का रूल यह है कि जो भी बड़े वाले टीपैप होते हैं, मतलब जो थर्ड पार्टी एप्लीकेशन प्रोवाइडर होते हैं जो बहुत लार्ज होते हैं, और ऑब्वियस सी बात है Paytm के पास तो बहुत सारे कस्टमर्स हैं, तो उनको चार पांच बैंकों के साथ टाई अप करना पड़ेगा ताकि एक बैंक के ऊपर पूरी तरह से रिस्क ना लिया जा सके। जैसे कि अभी Paytm ने रिसेंटली अनाउंस किया था कि उसने एक्सिस बैंक के साथ पार्टनरशिप की है, लेकिन एक्सिस के साथ साथ यहां पर हो सकता है Paytm कल के डेट में आईसीआईसीआई, एसबीआई, एचडीएफसी इन सब के साथ भी पार्टनरशिप कर लें, क्योंकि NPCI का रूल कहता है कि जो बड़े वाले टीपैप है उनको यहां पर कई सारे बैंकों के साथ पार्टनरशिप करनी पड़ेगी, तब जाकर वो अपना सब कुछ ऑपरेट कर पाएंगे। I hope अब आपको समझ में आ गया होगा कि आखिरकार यहां पर क्यों इस तरह की चीजें की जा रही हैं। तो अल्टीमेटली याद रखना है आपको, जिन भी लोगों का Paytm वाला एट द रेट Paytm वाला हैंडल है उनके लिए बड़ी मुसीबत है। तो यहां पर जब तक ये टीपैप का रिक्वेस्ट अप्रूव नहीं हो जाता NPCI की तरफ से, तब तक ये लोग अपना इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे। और जहां तक जिन लोगों का दूसरा वाला हैंडल है, यूपीआई हैंडल है, वो आराम से उसको यूज कर सकते हैं। और इसके साथ साथ मैं आपको एक और चीज बता दूं कि Paytm कोई भी नए यूजर्स को अभी नहीं ले सकता जब तक ये एग्जिस्टिंग जो यूजर्स है ना वो अच्छे तरीके से दूसरे बैंकों के साथ यहां पर ट्रांसफर नहीं किए जाते, एग्जिस्टिंग यूजर्स को माइग्रेट जब तक नहीं कर दिया जाता, ठीक है, तब तक Paytm दूसरे नए कस्टमर्स को यहां पर ऑनबोर्ड नहीं कर पाएगा। और फाइनली जाने से पहले यहां पर मैं आपको यह भी बता दूं कि आज के डेट में अगर हम देखें देश के अंदर कितने थर्ड पार्टी एप्लीकेशन प्रोवाइडर हैं, तो देखो NPCI ने अभी तक 22 टीपैप यहां पर अप्रूव कर रखे हैं, 22, जैसे कि फॉर एग्जांपल अमेजॉन पे, गूगल पे, ग्रो हो गया, Jupiter money, MobiKwik, PhonePe, Samsung पे, व्हाट्सएप, टाटा न्यू, इन सबको टीपैप का जो है रिक्वेस्ट अप्रूव किया हुआ है NPCI ने, ठीक है। I hope everything is clear now. और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हैं कि यहां पर जो कल्चरल कमांड एरिया है इसका जो कैलकुलेशन है वो किस चीज में इस्तेमाल किया जाता है? ये चार ऑप्शन में आपको बताना है। इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूं। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं, कोई भी बैच चाहते हैं, you can just use this code ANKITLIVE ताकि आपको मैक्सिमम discount मिल जाए। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।